Narmade Har. शूल पानी झाड़ी का सबसे कठिन टप्पा माई का हृदय स्थल बोला जाता है। खप्परमाल डोंगर पहाड़, जो कि चढ़ने में अत्यंत कठिन। नीचे देखिए खाई है और ये चढ़ के अभी हम आए हैं, अब उतरन है। उतरने के लिए ये देखिए ये रास्ते हैं ऐसे, लेकिन रास्ता बड़ा बड़ा बना दिया है अभी खोद के, इसलिए कठिनाई नहीं होगी। Narmade Har. ये खप्परमाल डोंगर ये चढ़ के हम आए हैं और अभी उतरते उतरते ये रास्ते से आए हैं। Narmade Har हर हर नर्मदे। अतीव समाधान लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। Narmade Har हर हर नर्मदे। ये नीचे वैली का, खाई का, घाटी का दृश्य। Narmade Har, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। Narmade Har. अभी फिर नेटवर्क चला गया था, अभी फिर मिला तो फिर लाइव लेना शुरू किया। लाइव में थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी अच्छी आती नहीं है, लेकिन लाइव होने का आनंद जो मिल- Narmade Har. अब उतरते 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 पास में आ गए उस रास्ते पे जो दूर से मैंने दिखाया था आपको। खप्परमाल पहाड़ उतना बहुत कठिन था, लेकिन अब ये खोद के, हालांकि प्राकृतिक वो नहीं बचा है, प्राकृतिक, अ, जो संपदा रहती है उसका तो क्षरण होता है ऐसे करने से, लेकिन परिक्रमा वासियों के लिए अति कठिन था। तो वो देखिए उतर के हम गोल घूम के इस रास्ते से जाएंगे, नीचे वाले रास्ते से। Narmade Har. नीचे दरी है, पूरी खाई है। Narmade Har हर हर नर्मदे, भर भर नर्मदे, घर घर नर्मदे। Narmade Har, चिंता मत कर Narmade Har. ये सारे नारे संत महात्मा लोग मिलते गए पिछले चार दिनों में, उन्होंने रटा दिए बिल्कुल। Narmade Har Narmade Har हर हर नर्मदे, बोल माई की जय। आज सबसे कठिन पहाड़ खप्परमाल डोंगर चढ़ा, सीधी चढ़ाई थी, अब उतरन चालू होगी। आज चार दिन बाद नेटवर्क मिला है तो लाइव ले पा रहा हूँ। Narmade Har. ये माई है, ये माई ने जल सेवा दी, ऊपर से पा-, जल लाती है ये। सोचो क्या नाम है माई आपका?
संगीता।
संगीता माई। और ये दूसरी मैया क्या नाम है इसका?
सोनी।
सोनी। और ये भैया?
सुनील भैया। ये लोग देखो कितना सेवा करते हैं, बढ़िया जल दान करते हैं। जल का कितना महत्व है। इतना ऊंचा चढ़ने के बाद यहाँ जल हम सबका खत्म हो गया था, तो माई ने जल सेवा दी है। ऐसा सुंदर खप्परमाल डोंगर, तालुका धड़गांव, जिला नंदुरबार, महाराष्ट्र। थोड़ा सा महाराष्ट्र लगता है खप्पर Narmada Parikrama में। Narmade Har. अभी तो इतना ही। शूलपाणी के बाकी चार दिन के वीडियोस मैंने किए हुए हैं, वो सारे वीडियोस मैं वीडियोस की लिंक या वीडियोस डाल दूंगा। Narmade Har. क्योंकि कब लिंक चली जाए कुछ नहीं कह सकते हैं। अभी यहाँ लाइट नहीं, लिंक नहीं, मोबाइल नहीं, सारी पूरे सारे प्रपंचों से दूर वैरागी बन के चार दिन जिया। बहुत अच्छा लगा, लेकिन बहुत साधना हुई, बहुत सारा सीखने मिला, बहुत देखने मिला, बड़े बड़े साधु संत महात्माओं के दर्शन हुए।